नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, जैसे कि मैं हम पहले ही बता चुके थे कि 24 सितंबर को झारखंड नियोजन नीति का जो मामला था, इस मामले की सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होने वाली थी। और दोस्तों, आज जो सुनवाई हुई उससे जुड़ी हुई कुछ महत्वपूर्ण बातें मैं बता दूं दोस्तों कि जो वकील थे अजीत कुमार सिन्हा जी ने जज के सामने बहुत ही मजबूती से पक्ष को रखा। उन्होंने ये बात भी कहा कि झारखंड नियोजन नीति के वजह से अगर देखा जाए तो झारखंड के जितने भी युवा छात्र हैं उन लोगों का भविष्य ही अधड़ में लटका हुआ है, क्योंकि झारखंड नियोजन नीति के वजह से झारखंड के पेंडिंग जो रिजल्ट्स है ये फंस गया है। ये बात खुद अजीत कुमार सिन्हा जी ने जज के सामने रखा और ये भी कहा कि नियोजन नीति के वजह से अगर देखा जाए तो झारखंड के कुछ युवा जो हैं वो नौकरी प्राप्त कर लिए हैं और 8000 ऐसे शेष बच्चे हैं जिन लोग का अभी तक रिजल्ट प्रकाशित नहीं हो पा रहा है। इस बात को बहुत ही मजबूती से अजीत कुमार सिन्हा जी ने जज के सामने रखा। और एक जो बात है दोस्तों, मैं और एक बात बताना चाहता हूँ, जो सरकार के वकील थे सुनील कुमार, इन्होंने भी बहुत ही अच्छी बातें कहा छात्रों के हित में अगर देखा जाए तो उन्होंने ये बात साफ-साफ कहा कि सरकार को बहुत ज़्यादा एम्प्लॉय की ज़रूरत है, यानी झारखंड गवर्नमेंट में अगर देखा जाए तो एम्प्लॉय की बहुत कमी है। और ये वकील, सरकार के वकील खुद कहें जज के सामने तो कुछ ऑर्डर दिया जाए ताकि आगे की जो प्रोसेस है इसको जल्द से शुरू किया जाए। ये खुद सरकार के वकील ने कहा है जज के सामने। तो जज ने इन बातों को बहुत ही ध्यानपूर्वक सुना और इनको नोट डाउन भी किया है। तो मैं बता दूं, हो सके इस मामले में कुछ जल्द ही जल्द एक अपडेट जारी कर दिया जाए, क्योंकि सरकार के वकील ने खुद कहा है कि इस मामले में कुछ ऑर्डर जारी किया जाए ताकि आगे की जो कार्रवाई है इसको जल्द से शुरू। यानी दोस्तों मैं बता दूं कि जो झारखंड नियोजन नीति को लेकर गैर अनुसूचित जिलों में जो रिजल्ट्स को बाधा थी उसको एक तरह से सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया था कि इसमें कोई दिक्कत नहीं था, ये मौखिक बात अब तक कहा गया था। लेकिन अब जो बात कही गई है, जो सुनील कुमार जी सरकारी वकील ने कहा, अब ये स्पष्ट कर दिया है कि इसको लेकर एक ऑर्डर दिया जाए ताकि आगे की जो कार्रवाई है इसको जल्द से जल्द शुरू किया जाए। और ये भी कहा कि jssc अब तक अपने सारे काम कंप्लीट कर चुके हैं, बस अपॉइंटमेंट देना बाकी है। यानी अगर जज साहब कुछ ऑर्डर दे देते हैं लिखित तौर पर तो आगे की कार्रवाई बहुत जल्द शुरू हो जाएगी दोस्तों। और जज साहब ने इस बातों को बहुत ही ध्यानपूर्वक सुनते हुए नोट डाउन भी किया है, हो सके बहुत जल्द एक ऑर्डर जारी कर दे दोस्तों। तो दोस्तों इस प्रकार के लेटेस्ट अपडेट से जुड़ी जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।